आश्रे फाउंडेशन सोसाइटी देहरा ने सिविल अस्पताल ज्वाला मुखी में लंगर लगा कर गरीबों, मरीजों, वतिमारदारों और दरुरत मंदों को खाना खिलाया। ये लंगर दो दिन के लिए लगा गया है। निश्रुक लंगर का लगभक सैकडों लोगों ने लाब उठाया। और जरुत मंदों को देने वाली उनकी सेवाएं भी बढ़ती जा रही है। मिनाक्षी ने बताया कि जहां ज्वाला मुखी अस्पताल में हमें पता चला कि यहां मरीजों वतिमारदारों को खाना नहीं मिल रहा है। इसलिए वे अपनी सहियोगी टीम के साथ मिलकर उन्हों ने यहां दो दिन के लिए निशुल कलंगर की विवस्ता की है। जरुतमंदों की जरुत को देखते हुए उनकी संसा कारे कर रही है। तो हमारी टीम के सारे सदस्यों ने जल्दी से जल्दी यह सब मैनेज किया है। बेवी चुहान जी ने और संगीता जी ने बिकॉज मैं तो यहां पे थी नहीं तो इन ही लोगों ने सब कुछ किया है। काल जैसे भी हम्मारी टीम को पता चला कि यहां पे ओपरेशन मगारा हो रहे हैं तो हमारी टीम ने यही सोचा कि इन के लिए कुछ ने कुछ किया जाए तो हमने रात के खाने को बन किया, सुबा हमने चाहे ब्रैट और आज रात फिर खाना जो भी हमसे जितना हुआ हम चाहते हैं हमारे सज्जादा आज भी मिले ताकि इस फान्डेशन को मागड़े लाइव टाइम्स टीवी के लिए ज्वाला मुकी से विभूश शर्मा के रिपोट लाइव टाइम्स टीवी के फेस्बुक पेज को लाइक करें और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा